हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में लॉ ग्रेजुएट्स के लिए गवर्नमेंट संस्थान यूजीसी अर्थात यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन में निकली कंसल्टेंट लीगल की लेटेस्ट वैकेंसीज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देंगे। तो दोस्तों, ऐसी ही लॉ रिलेटेड यूजफुल वीडियोस को पाने के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, लॉ ग्रेजुएट्स के लिए गवर्नमेंट संस्थान यूजीसी अर्थात यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन में Legal Consultant की वैकेंसी निकली हुई है। इसके नोटिफिकेशन को आप इसकी official website www.ugc.ac.in से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए जो है थोड़ा डिटेल से जान लेते हैं इस वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर गवर्नमेंट संस्थान यूजीसी अर्थात यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा जारी official नोटिफिकेशन है। तो दोस्तों, जो आपका यूजीसी है, शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार के अंतर्गत आता है। इसका जो हेड ऑफिस है बहादुर शाह जफर मार्ग नई दिल्ली स्थित है। तो यहाँ पर जो है लॉ ग्रेजुएट्स के लिए वैकेंसीज निकली हुई है। इसका एडवर्टीजमेंट नंबर है zero nine oblique two thousand twenty two. इसको नोटिफिकेशन को जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि U G C dot A C dot in oblique jobs जो वेबसाइट है इनकी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। इसमें अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है twenty first June two thousand twenty two है। तो चलिए यहाँ पर क्वालिफिकेशंस की बात कर लेते हैं, पोजीशंस की बात कर लेते हैं। तो नंबर ऑफ वैकेंसी तो टोटल फोर वैकेंसीज है। जॉब लोकेशन इसकी न्यू दिल्ली होगी। और एलिजिबिलिटी की बात करें तो आपके पास लॉ डिग्री होनी चाहिए बीसीआई अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट या फिर यूनिवर्सिटी से। उसके साथ साथ मिनिमम सिक्स ईयर का एज advocate प्रैक्टिसिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी यहाँ पर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी की बात करें तो सिक्सटी थाउजेंड से सेवेंटी थाउजेंड के बीच यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है। जो भी है आपका टीडीएस कट करके आपको मिलेगा। जॉब प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर आपको जो लीगल मैटर्स हैं उन इशूज़ पर आपको देना होगा अपना व्यू, और दूसरा जो डिफरेंट कोर्ट्स में एडवोकेट्स हैं उनसे जो है कॉन्टैक्ट करना होगा, जिससे कि आप यूजीसी से रिलेटेड जो केसेस हैं उनको हैंडल करा सकें। अप्लाई करने की बात करें तो इसके लिए आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। इसी नोटिफिकेशन में लिखा हुआ this application can be filled at U G C dot A C dot in slash jobs. यहाँ पर जाएंगे तो आपको अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा, यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो कोई भी एज लिमिट फिक्स नहीं है, एप्लीकेशन फीस भी कोई नहीं पे करनी है, और यहाँ पर सारी डिटेल्स अपनी वहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म में फिलअप कर देनी है। यहाँ पर सिर्फ इंटरव्यू के आधार पर सिलेक्शन होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।